अपने YouTube channel study with Aman Cool में। तो आज के इस वीडियो में हम class 8 का सिलेबस देखेंगे, एनुअल सिलेबस जो कि 2023-24 सेशन का है, इंग्लिश का सिलेबस। तो सबसे पहले आपकी पोएम आएगी, first poem the ant and the cricket. इसमें आपको पोएम को पढ़ना होगा और उससे रिलेटेड आपके कैरेक्टर के बारे में क्वेश्चंस आते हैं। नेक्स्ट जो चैप्टर होगा उसमें लेसन 2 आपको पढ़ना होगा, द सुनामी। बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, कैसे लाइफ चेंज लोगों की सेव होती है लाइफ सुनामी से। तो बस एक चैप्टर और एक पोएम, यही आपका जो है वो आपका मिड टर्म के सिलेबस में आएगा। बाकी जो ग्रामर का सेक्शन में होंगे आपका पैराग्राफ राइटिंग आएगी ऑन डिजास्टर मैनेजमेंट या नीड और उसके कॉजेज़ क्या हो सकते हैं, mock drill in my school, या तो डिजास्टर मैनेजमेंट में या फिर मॉक ड्रिल माई स्कूल में, मेरे स्कूल में, दोनों में से किसी एक पर आपकी पैराग्राफ राइटिंग आएगी। और नोटिस राइटिंग होगी, write a notice for the notice board asking the student of your school to donate the kind of victim a recent natural disaster. यानी वो उन्होंने कोई आसपास कोई नेचुरल डिजास्टर देखा है स्कूल में, तो वो आपको नोटिस बोर्ड में ऐसा नोटिस बोर्ड बना के, तो नोटिस राइटिंग आपकी टीचर आपको सिखा देगी। नेक्स्ट आपको जो आ, आपकी जो बुक है इट्स सो हैपेंड, वो बस असेसमेंट पर्पज़ से है, पर तब भी उसमें से तीन चैप्टर आपको पढ़ने हैं। Lesson 1 the how the camel got his hump, lesson 2 children at work and lesson 3 the selfish giant. तो ये तीन चैप्टर आपको सिलेबस में आपके पे, वो एग्ज़ाम में नहीं आएंगे, बट आपको इन्हें पढ़ना है बस। तो एक पोएम और एक लेसन आपका आएगा, पैराग्राफ राइटिंग आएगी, नोटिस राइटिंग आएगी। और ग्रामर में आपको मैं बता दूं टेंस आएंगे, मोडाल्स आएंगे, कंजक्शन आएंगे एंड आपका एरर करेक्शन पे क्वेश्चन आएंगे। ये सिलेबस आपका 15 सितंबर तक 2023 तक कंप्लीट हो जाएगा। ये जितना भी सिलेबस मैंने बताया ये मिड टर्म का सिलेबस है और इसके बाद आपका सेकेंड टर्म का सिलेबस स्टार्ट होगा। देन सबसे पहले मिड टर्म एग्ज़ाम होगा, मिड टर्म का रिवीजन होगा। देन आपको स्टार्ट कराएंगे पोएम 2 ज्योग्राफी लेसन, जो कि बहुत प्यारी पोएम है। um, इससे रिलेटेड वर्कशीट्स भी आपको मिल जाएंगी, बट अगर आपकी टीचर बोलती है कि वो वर्कशीट्स भी करो तभी आपको करना है, बट अदरवाइज़ नहीं करनी। नेक्स्ट पोएम हो जाएगी poem 4 the last bargain, ये भी आपकी बहुत प्यारी पोएम है। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो लेसन नंबर 6 है दिस इज़ जॉडीज़ फोन, ये आपका चैप्टर आ जाएगा। एंड यानी आपका मिड टर्म में तो आपके एक पोएम और एक लेसन, और सेकेंड टर्म में, मैं सेकेंड टर्म बोल रही हूँ क्योंकि फाइनल टर्म में मिड टर्म का भी आएगा। दो पोएम हैं, पोएम दो हैं, एक आ, एक वन प्लस वन मैं लिख देती हूँ, पोएम दो है और लेसन फिर एक ही है। तो यानी टोटल मिला के आपका जो एनुअल टर्म का एग्ज़ाम होगा, सेकेंड टर्म के एग्ज़ाम को ही एनुअल टर्म का एग्ज़ाम कहते हैं, उसमें मिड टर्म की एक पोएम और ये एक लेसन तो आएगा ही, बाकी सेकेंड टर्म के ये पोएम और लेसन भी आएंगे। तो यहाँ और आपको इट्स सो हैपेंड वाली बुक से lesson number 4 the treasure within पढ़ना है। एंड ग्रामर में आपके प्रीपोजिशंस, वो मोडाल्स और टेंस तो आएंगे ही एनुअल टर्म में, पर प्रीपोजिशंस भी आ जाएगा, एरर करेक्शन और स्टोरी राइटिंग की आपको गाइडेंस दी जाएगी, यानी आपको स्टोरी राइटिंग लिखनी होगी किसी भी एक सेविंग या मतलब कोई आ, आ, जैसे चोट लग गई किसी बर्ड को, एनिमल को, और वो सुबह सुबह चल रहा है, ऐसी स्टोरी बनाते हुए लिखना होगा। और पैराग्राफ राइटिंग अभी मैंने मॉक ड्रिल वाली बताई थी और यहाँ पे और भी ऐड हो सकती है on taking care of animals. Mid term में तो उन दोनों में से कोई आएगी, बट आपकी जो फाइनल टर्म में होगा वो उन इन चारों में से, यानी ये भी है और मिड टर्म वाले में से भी कोई सी भी आ सकती है। On taking care of animals, animals in danger, animals are our friends etcetera, इसी टॉपिक पे आ सकती है। तो ये पूरा जो सिलेबस है वो थर्टी फर्स्ट जनवरी 2024 तक कंप्लीट करा दिया जाएगा। सिलेबस का रिवीजन होगा एनुअल एग्जाम के लिए। एनुअल एग्जाम में होल सिलेबस जैसा मैंने बताया मिड टर्म का तो आएगा ही, और मिड टर्म के बाद जो आपको चैप्टर्स पढ़ाए जाएंगे सेकेंड टर्म जिसे कहेंगे वो भी आएगा। और यहाँ पे आपका सिलेबस जो है वो कंप्लीट होता है। आपको, आ, आपको जो स्टोरीज़ है वो आपकी टीचर इनकरेज करेगी कि आप अपने आप शॉर्ट आंसर टाइप बना सकें, और आपकी जो बुक है हनी ड्यू उससे भी पोएम्स हर चैप्टर्स खुद कर पाएँ। तो ये आ, आपको बताया गया है। यहाँ पे आपका सिलेबस कंप्लीट होता है। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिए। Thanks for watching, bye bye guys.